हमारा टॉपिक है chapter number two kinematic concept of motion. Kinetic concept होता है कि फोर्सेस जो मोशन को प्रोड्यूस कर रही होती है और काइनेमेटिक होता है कि मोशन कौन सी प्लेन में हो रही है और क्या क्या उसके पर्सपेक्टिव्स हैं, कौन सी टाइप की मोशन है। अब हम उसकी मोशन की टाइप्स देखते हैं। मोशन की जो है वो तकरीबन दो टाइप्स हैं, एक है लीनियर और दूसरी है एंगुलर मोशन। लीनियर मोशन में, लीनियर मोशन एक ऐसी टाइप ऑफ मोशन है जो कि स्ट्रेट लाइन में होती है। एक लाइन में मोशन, एक ऐसी मोशन है जो कि एक लाइन में होती है, यूनिफॉर्म स्पीड होती है और एक ही डायरेक्शन में होती है और इस मोशन में सारे बॉडी पार्ट्स जो हैं वो मूव कर रहे होते हैं। अब जिस लाइन में वो मूव कर रहे होते हैं वो बे वो बेशक स्ट्रेट हो या वो कर्व या वो कर्व भी हो सकती है। अब लीनियर मोशन और ट्रांसलेटरी मोशन में क्या फ़र्क है? इन दोनों में सबसे बड़ा फ़र्क ये है कि लीनियर में तो सारे बॉडी पार्ट्स मूव कर रहे होते हैं, लेकिन ट्रांसलेटरी में सारे बॉडी पार्ट्स मूव नहीं कर रहे होते, लेकिन पूरी बॉडी मूव कर रही होती है। जैसे लीनियर में हम वॉकिंग कर रहे होते हैं तो हमारे हाथ आगे पीछे मूव कर रहे होते हैं with respect to the body, लेकिन ट्रांसलेटरी में ऐसा नहीं है, वो कोई भी एक पार्ट मूव नहीं करेगा बल्कि पूरी बॉडी एक साथ मूव करेगी। जैसे कि हम कार में बैठे हुए हैं, फॉर एग्जांपल हम कार में बैठे हुए हैं तो हमारी पूरी बॉडी जो है वो मूव कर रही होती है, लेकिन कोई एक पार्ट मूव नहीं कर रहा होता। तो यही इन दोनों में जो है वो डिफरेंस है। लीनियर को हम ट्रांसलेटरी भी इसलिए कहते हैं। अगर जैसे कि लीनियर मोशन एक लाइन में मोशन होती है, अगर वो लाइन स्ट्रेट है तो उसको कहेंगे रेक्टिलीनियर मोशन, और अगर वो लाइन जो है वो कर्व है यानी स्पीड में चेंजेस आ रही हैं तो हम उसको कर्वीलीनियर मोशन कहेंगे। और जो उसकी दूसरी टाइप है एंगुलर मोशन। एंगुलर मोशन एक ऐसी मोशन है जिसमें जो है वो रोटेशन होती है, एक एक्सिस ऑफ रोटेशन, एक एक्सिस का पॉइंट होता है जिसके अराउंड जो है वो रोटेशन हो रही होती है। अब ये जो पॉइंट होता है और यहाँ जहाँ पे रोटेशन हो रही होती है इसके दरमियान जो है वो परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है, यानी कि एक परपेंडिकुलर बन रहा होता है। फिर हम एक टर्म है एनाटॉमिकल रेफरेंस पॉइंट, यानी कि हम पूरी बॉडी को विद रिस्पेक्ट टू जो है वो सारे उसके बॉडी पार्ट्स हम देखते हैं, एक हमने पोजीशन बना ली है, वो इरेक्ट स्टैंडिंग पोजीशन को हम एनाटॉमिकल रेफरेंस पॉइंट कहते हैं, जिसमें हम हर जॉइंट को जो है वो ज़ीरो डिग्री कंसीडर करते हैं। इस पोजीशन में हमारे हैंड्स जो हैं वो हैंगिंग में होते हैं, हैंगिंग पोजीशन में होते हैं। हमारे जो पाँव हैं वो थोड़े से अपार्ट होते हैं और हमारे जो पाम्स हैं वो फॉरवर्ड की तरफ होते हैं। हमारा मुंह भी जो है वो फॉरवर्ड की तरफ होता है। अब ये है लीनियर एंड एंगुलर, इन दोनों मोशंस को कलेक्टिवली हम कहते हैं जनरल मोशन, और ये मोस्ट कॉमन मोशन होती है ह्यूमन बॉडी की। फिर डिफरेंट टर्म्स हैं हमारे पास, अब हम इनको देख लेते हैं। सुपीरियर यानी क्रेनियल का मतलब है कि हेड की तरफ, इंफीरियर या काउडल का मतलब है कि नीचे की तरफ, प्रॉक्सिमल का मतलब है कि ट्रंक से अबव और डिस्टल का मतलब है ट्रंक से बिलो या जो है वो ट्रंक से अवे। मीडियल का मतलब है कि बॉडी की इमेजिनरी लाइन के करीब और लेटरल का मतलब है कि बॉडी की इमेजिनरी लाइन से दूर। एंटीरियर या वेंट्रल का मतलब है कि फ्रंट साइड और पोस्टीरियर या डोर्सल का मतलब है back of the body. Superficial का मतलब है कि सरफेस एरिया, सरफेस से करीब और डीप का मतलब है कि सरफेस से दूर। अब डिफरेंट प्लेन्स हैं जिनको हम स्टडी कर लेते हैं। बेसिकली प्लेन्स जो है वो एक इमेजिनरी फ्लैट सरफेस एरिया होता है जो कि बॉडी को दो हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं। अब डिफरेंट प्लेन्स होते हैं हमारे पास sagittal plane, frontal plane, transverse plane. जो सजाइटल प्लेन होता है उसको हम इंटीरियर और पोस्टीरियर प्लेन भी कहते हैं, क्योंकि ये इंटीरियर से पोस्टीरियर तक जा रहा होता है, बॉडी के फॉरवर्ड से बैकवर्ड तक जा रहा होता है और ये बॉडी को दो हिस्सों में डिवाइड कर देता है, लेफ़्ट एंड राइट में। अब डिफरेंट मूवमेंट्स हैं जो कि सजाइटल प्लेन में होती हैं, जैसे flexion, extension, hyper extension, dorsi and plantar flexion. सारी जो ट्रंक की और अपर लिम्ब की मूवमेंट होती हैं, जैसे फ्लेक्शन होती है वो होती है एंटीरियर सजाइटल प्लेन में, लेकिन जो लोअर लेग है सिर्फ उसकी जो मूवमेंट है यानी फ्लेक्शन जो है वो पोस्टीरियर सजाइटल प्लेन में होती है, यानी पीछे की तरफ होती है। अब जो फ्रंटल प्लेन है उसको हम कोरोनल प्लेन भी कहते हैं। ये हमारी बॉडी के साइड टू साइड रन करता है और ये डिवाइड कर देते हैं बॉडी को फ्रंट एंड बैक में। अब abduction, adduction, elevation, depression, eversion, eversion, inversion, radial and ulnar deviation, trunk की फ्लेक्शन वगैरह, ये सब जो है वो फ्रंटल प्लेन में होती हैं। अब इसके पास ट्रांसवर्स प्लेन है। ट्रांसवर्स प्लेन जो है उसको हम हॉरिजॉन्टल प्लेन भी कहते हैं, क्योंकि ये हॉरिजॉन्टली रन करता है हमारी बॉडी में और ये टॉप ये डिवाइड कर देते हैं टॉप और बॉटम में। उसके बाद हमारे पास supination, pronation, horizontal abduction, adduction, medial and lateral, right and left rotation, ये सब जो है मूवमेंट्स होती हैं जो कि ट्रांसवर्स प्लेन में हो रही होती हैं। अब हमारे पास डिफरेंट एक्सेस हैं। एक्सेस फ्रंटल, सजाइटल, लॉन्गिट्यूडनल, ये तीनों हमारे पास एक्सेस हैं। जो फ्रंटल एक्सेस होता है वो साइड टू साइड बॉडी में रन कर रहा होता है और वो परपेंडिकुलर होता है सजाइटल प्लेन में। अब जो भी सजाइटल प्लेन की मूवमेंट्स हैं वो फ्रंटल एक्सेस में हो रही होंगी। सजाइटल एक्सेस जो है वो एंटीरो पोस्टीरियरली रन कर रहा होता है और वो परपेंडिकुलर होता है फ्रंटल प्लेन में, यानी जो भी फ्रंटल प्लेन की मूवमेंट्स हैं वो सारे सजाइटल एक्सेस में हो रही होती हैं। और लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस बॉडी के टॉप टू बॉटम रन कर रहा होता है और ये परपेंडिकुलर होता है ट्रांसवर्स प्लेन में, यानी जो भी ट्रांसवर्स प्लेन की मूवमेंट्स हैं वो सारी लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस में हो रही होंगी। अब सर्कमडक्शन जो है वो कम्बिनेशन होता है सारी मूवमेंट्स का, यानी flexion, extension, abduction and adduction, इन सबको कंबाइन हम जो है वो सर्कमडक्शन कह रहे होते हैं। अब जैसे हमारी जो है वो फिंगर फिंगर की जो है वो सर्कुलर रोटेशन है, सर्कमडक्शन है, तो वो हमारे पास हो रही होती है मेटाकार्पोफैलेंजियल जॉइंट पे। उसके बाद हमारे पास स्पेशल रेफरेंस सिस्टम है। ये एक ऐसा सिस्टम है जो कि हम देखते हैं कि हमारी movement with respect to planes कौन से जो है वो प्लेन्स में हो रही है, एक्स प्लेन, वाई प्लेन, ये सब हम जो है वो अपनी मूवमेंट को एनालाइज करने के लिए हम ये वाले सिस्टम को इस्तेमाल करते हैं। इसमें मोस्ट कॉमन जो सिस्टम आता है वो है हमारे पास कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम। ये वाले सिस्टम में चार कोऑर्डिनेट्स होते हैं और हमारे पास एक्स एंड वाई जो है वो एक्सेस होता है, एक्स एक्सेस हॉरिजॉन्टल शो कर रहा होता है और वाई जो है वो वर्टिकल होता है। और इसमें डिफरेंट हमारे पास जो है वो एक्स और वाई की वैल्यूज़ होती हैं, plus plus minus plus minus minus and plus minus, ये जो है वो चार जो है वो कोऑर्डिनेट्स होते हैं। हम इसमें देखते हैं कि हमारी मूवमेंट किस कोऑर्डिनेट्स में हो रही है। उसके बाद हमारे पास एनालिसिस है। दो तरह के एनालिसिस होते हैं, quantitative analysis and qualitative analysis.
जो हमारे पास क्वांटिटेटिव एनालिसिस होता है, वो हम कोऑर्डिनेट सिस्टम के ज़रिए जो है वो इस एनालिसिस को करते हैं। न्यूमेरिकल वैल्यूज़, डिग्रीज़, एंगल्स वगैरह ये सब हम फाइंड करते हैं। और जो क्वालिटेटिव एनालिसिस होता है उसमें जो है वो हम देखते हैं कि कोई भी मूवमेंट कितनी जो है वो स्पेसिफिक है और किस तरह से हो रही है। बेसिकली इस एनालिसिस से पहले हमारा पर्पस होता है कि हम मूवमेंट की क्या चीज़ जो है वो किस पर्पस के लिए उस मूवमेंट को आइडेंटिफाई करें या एनालाइज करें। उसके बाद हम एनालाइज करते हैं कि कौन सा एरर है जिसकी वजह से हमारी मूवमेंट एक प्रोफेशनल की तरह नहीं हो रही। उसके बाद एरर को जो है वो कॉज फाइंड आउट करके उसको हल करने की कोशिश करते हैं। जितनी ज़्यादा Biomechanics यानी जितनी ज़्यादा जो एनालिस्ट होता है उसके पास नॉलेज होती है Biomechanics की, उतनी अच्छी जो है वो एनालिसिस होती है किसी भी मूवमेंट की। उसको एनालिस्ट को चाहिए कि वो अच्छे से फोकस करे और अटेंशन से जो है वो एनालिसिस करे सारा। उसके बाद हमारे पास जो है वो डिफरेंट स्टेप्स हैं प्रोसीजरल के के जो है वो क्वालिटेटिव एनालिसिस कौन से स्टेप्स में होती है। नंबर वन है हमारे पास, सबसे पहले हमें जो है ना आइडेंटिफाई करना होता है क्वेश्चन ऑफ इंटरेस्ट, यानी हम किस पर्पज़ के लिए उसको एनालाइज करें। उसके बाद हमें एक क्राइटेरिया बनाना होता है, एक चेकलिस्ट बनानी होती है कि किन किन चीज़ों को हमने एनालाइज करना है। उसके बाद हम जो है वो डिटरमाइन करेंगे पर्सपेक्टिव्स के, हम उस मूवमेंट को किस किस व्यू से जो है वो सीन करेंगे, फ्रंट से, बैक से, साइड से, मतलब सारी तरह से उसको सीन करेंगे, हम व्यू करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि हाँ एनालिस्ट का डिस्टेंस के कितने डिस्टेंस से जो है एनालिस्ट जो है वो एनालाइज करेगा परफॉर्मर की मूवमेंट को। उसके बाद नंबर ऑफ़ ट्रायल्स हमने देखने लेने हैं। बार बार एनालिस्ट को चाहिए कि वो बार बार जो है वो ट्रायल्स ले, रिपीट करे अपनी ऑब्जर्वेशंस। क्वालिटेटिव एनालिसिस बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि परफॉर्मर का अटायर कैसा है और नेचर ऑफ सराउंडिंग कैसी है। मतलब कि अगर परफॉर्मर परफॉर्मर जो है वो मिनिमली क्लॉथ है तो हमें अपनी जॉइंट्स की और उसकी जॉइंट्स की और बॉडी मूवमेंट जो है वो अच्छे से नज़र आएंगी। और अगर लाइटनिंग है सराउंडिंग में तो ये भी जो है हमारे लिए बेनिफिशियल होगा। उसके बाद वीडियो विजुअल और कैमरा रिकॉर्डिंग दोनों बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं क्वालिटेटिव क्वालिटेटिव एनालिसिस में, ताकि हम उसको प्ले बैक करके जो है वो स्लो मोशन में देख सकें। लेकिन कैमरा रिकॉर्डिंग का एक ड्रॉबैक है और वो ये है कि जब उसको परफॉर्मर को पता होता है कि जो है वो कैमरे में ये चीज़ रिकॉर्ड हो रही है तो वो जो वो जो है ना वो थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो जाता है, वो कॉन्शियसली अपनी मूवमेंट को परफॉर्म करने लग जाता है। वीडियो, फिल्म, एसेलरेटर ये डिवाइसेस हैं जो कि क्वालिटेटिव एनालिसिस में इस्तेमाल होती हैं। ये चैप्टर नंबर टू की पूरी समरी है।